नमस्कार। बात सन 2011 की है। मैं अहमदाबाद में शूट कर रहा था। रात का वक्त था। मैं उन दिनों एक एक अपने पॉलिटिकल प्रोग्राम्स के साथ साथ मैं जगह जगह के जो खाने होते हैं, भोजन होते हैं जो वो भी दिखाया करता था। तो अहमदाबाद में भटियार गली नाम की एक जगह, जो भटियार गली था मेरा ख्याल नाम उसका, वो उसमें ज़्यादातर मुसलमान समुदाय के लोग रहते थे। तो रात के करीब बारह, सवा बारह, साढ़े बारह का वक्त था, रौनक थी और हम घूम रहे थे वहाँ पे। और मैं गुनगुनाता हुआ ऐसे चल रहा था। तो जो मेरी टीम का एक लड़का था वो पहली दफ़े आउटडोर शूट करने निकला था। उसकी ज़िंदगी अमूमन प्रोडक्शन कंट्रोल रूम में बीती थी। तो वो बोला, सर आपको डर नहीं लग रहा रात के बारह, साढ़े बारह बज गए हैं, आप एक मुस्लिम इलाके में हैं और आप अहमदाबाद में हैं और आप ऐसे घूम रहे हैं। तो मैंने उसे एक शेर सुनाया। शेर मैं आपको भी सुनाता हूँ। शेर जनाब जिगर मुरादाबादी साहब का है। उनका कहना है, कभी शाख व सब्ज़ा बर्ग पर, कभी टहनी पर, कभी जो उसके हरियाली है उस पर, और कभी किसी पत्ते पर, कभी शाख व सब्ज़ा बर्ग पर, कभी गुंचा गुलोखार पर, कभी कली पर, कभी फूल पर, कभी फूल के कांटे पर, मैं चमन में चाहे जहाँ रहूँ, मैं चमन में चाहे जहाँ रहूँ, मेरा हक है फसले बहार पर। कुदरत ने मुझे ये ज़मीन दी है, ये धरती दी है, साथ इसके समंदर दिया है, नदी दी है, पानी दिया है, <clears throat> जिसे हम पांच तत्व कहते हैं वो दिए हैं। हमने शहर बनाए हैं, ये मुल्क हमारा अपना है, हमें यहाँ आज़ादी है, हम आज़ाद मुल्क के आज़ाद नागरिक हैं, लिहाजा डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम जहाँ चाहें घूमें, जहाँ चाहें जाएं। ये मैं क्यों आपको बता रहा हूँ, आज दरअसल world press freedom day है कि दुनिया में जो मीडिया है, जो प्रेस है, जो चाहे वो अब तो इलेक्ट्रॉनिक भी हो गया, टेलीविज़न भी हो गया, सोशल मीडिया भी हो गया, अखबारें हो गई, आज उनकी आज़ादी का दिन है। तो आज सही दिन है जायज़ा लेने का कि हम कितने आज़ाद हैं। ये मुल्क हमारा है, हम जहाँ मर्ज़ी जाएं, जो हम अपने विवेक का के मुताबिक ठीक समझे लिखें या बोलें। आज हमारे यहाँ आज़ादी कितनी है। World press freedom day. मैं आपको कुछ तथ्य बताता हूँ, कुछ फैक्ट्स आपको बताता हूँ। एक संस्था है reporters without borders, reporters without borders, ऐसे रिपोर्टर, ऐसे ऐसे मीडिया वाले जिनके लिए बॉर्डर, सरहदें मायने नहीं रखती हैं। उसके मुताबिक 180 देशों की जो श्रृंखला आई है, श्रेणी आई है, पूरी सूची आई है, फहरिस्त आई है, 180 देशों में हमारा 138वां नंबर है प्रेस की आज़ादी को लेकर। इस साल हम दो पॉइंट और नीचे गए हैं।
सन 2014 में जब ये सरकार आई थी, हमारी जगह थी 140, वो भी कोई बहुत अच्छी जगह नहीं थी फ्रीडम के हिसाब से, प्रेस की आज़ादी के हिसाब से। तब यूपीए का राज था। <clears throat> 180 में से 140वें स्थान पर होना अपने आप में शर्म की बात थी प्रेस की आज़ादी को लेकर। ये संख्या और कम हुई 2015 में 136वें नंबर पर हम आ गए। उसके बाद 2016 में 133वें नंबर पर हम आए, फिर थोड़ी इम्प्रूवमेंट हुई और 2015-2016 के बीच, लेकिन 2016 और 2017 में हम फिर 136वें नंबर पर आ गए 180 में से। आज इस दफ़े हम 138वें नंबर पर हैं। ये हमारे प्रेस की आज़ादी है। R S F, reporters sans frontières, ये फ्रेंच में इसको यही बोलेंगे, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स अंग्रेज़ी में बोलते हैं। रिपोर्टर्स सॉ फ्रंटियर हर साल वो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी करता है, शाया करता है, और सन 2002 से कर रहा है कि 180 मुल्कों में जो ममालिक हैं, 180 देश हैं, उनमें मीडिया कितना आज़ाद है, ठीक है। और जो मापदंड लिए जाते हैं आज़ादी नापने के कि उस देश में लेवल ऑफ प्लूरलिज्म, प्लूरलिज्म, विविधता को कितनी मान्यता दी जाती है, बजाय एक रूपता को कि सब एक टिक्का लगा लें, एक भगवा पहन लें और या सब सफ़ेद स्कल कैप पहन लें, सब दाढ़ी उगा लें, या अलामतें जो होती हैं धर्म की, किसी भी धर्म की जो निशानियां होती हैं वो पहन लें और एक से हों सब, एक सा खाना खाएं, सरकारें तय करें आप क्या खाएंगे क्या नहीं खाएंगे, सरकारें तय करें आप क्या पहनेंगे नहीं पहनेंगे, सरकारें तय करें आप प्यार भी करेंगे या नहीं करेंगे। ये जो आज़ादी होती है ज़िंदा रहने की, जो हमें नेमत मिली है कुदरत से, उसमें उसका माहौल कितना है, कैसा है, तो उसमें सबसे पहले आता है लेवल ऑफ प्लूरलिज्म, कि विविधता कितनी है उस देश में, सब एक से तो नहीं है कहीं। और हमारे देश में इफरात में है प्लूरलिज्म, तरह तरह के लोग हैं, बोलियां हैं, खाने हैं, मौसम हैं, हाँ। बहरहाल बावजूद इसके हमारी जगह जो है एक सौ अड़तीसवीं है। दूसरा है मीडिया इंडिपेंडेंस, कि मीडिया कितना इंडिपेंडेंट है। हमारे यहाँ सरकारी तौर पर इमरजेंसी तो घोषित नहीं हुई है, लेकिन अनौपचारिक तौर पर अनऑफिशियली मीडिया के लिए एक इमरजेंसी चल रही है। ट्रोलिंग होती है, उसके अलावा जर्नलिस्ट मारे भी गए हैं यहाँ पर, और ये सब इसका बहुत बड़ा ज़िम्मा जो मीडिया के मालिक हैं मैं उन पर देता हूँ। उनके पास छुपाने को कुछ ना कुछ है, या तो या वो ब्लैकमेल हो रहे हैं, लेकिन सब के सब दरबारी हो चुके हैं। इक्का दुक्का संस्थाओं को छोड़कर जहां हम बैठे हैं इस वक्त, और हमें भी तंग किया जाता है, डेफेमेशन केस डाले जाते हैं, चल रहे हैं हमारे खिलाफ भी केस। बहरहाल उसके बाद एनवायरनमेंट ऑफ सेल्फ सेंसरशिप, कि अपने आप से ही संयम रखना खुद पर किन कारणों से रखा जाता है।
क्या किसी डर की वजह से रखा जाता है या पूरी तरह जांच पड़ताल के बाद खबर को सामने लाया जाता है, या देश हित में नहीं है इसलिए संयम बरत लो, सेल्फ सेंसरशिप। चौथा मापदंड जो ये लोग इस्तेमाल करते हैं रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, कि देश में ट्रांसपेरेंसी कितनी है, पारदर्शिता कितनी है। हमारे देश में पारदर्शिता कितनी है ये आप जानते हैं, जहां आरटीआई को लगातार, राइट टू इंफॉर्मेशन को लगातार कमज़ोर किया जा रहा हो, आप खुद समझ सकते हैं कि कितनी है स्वतंत्रता। लीगल फ्रेमवर्क, अदालतें कितना काम आती हैं, बात बात पर मानहानि की धमकी, मानहानि के मुकदमे कर देना, अदालतें कितना काम आती हैं। हमारी अदालतों में सालों साल से केस लटके हुए हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो चाहे वो छोटी अदालतें हों। हमारी जिस तरह की न्याय प्रणाली है, जुडिशरी है, आप सब उससे वाकिफ़ हैं। उसके बाद आती है quality of infrastructure that supports the production of news and information. जानकारी और ख़बर ये कहाँ से निकलती है, किस तरह के ढांचे से निकलती है, उसकी क्वालिटी क्या है, उसकी गुणवत्ता कितनी है। यहाँ पर लोग छुपाते हैं। ब्यूरोक्रेसी जो यहाँ की है वो ऑब्स्ट्रक्शनिस्ट है, रुकावटें डालती है नागरिक के काम में, वो नागरिक की मदद नहीं करती है। आप किसी विदेशी कंपनी के दफ्तर में चले जाइए और आप किसी भारतीय सरकारी दफ्तर में चले जाइए, पता चल जाएगा सरकारी दफ्तर में आप अगर काम करवाने कुछ गए हैं या किसी काम से गए हैं, आप नागरिक हैं, आपका हक है। मजाल है आपको कोई कुर्सी भी ऑफर कर दे या पानी का ग्लास, तो बहुत बड़ी बात हो गई। तो quality of the infrastructure that supports the production of news and information हमारे यहाँ बहुत कमज़ोर है। लिहाजा 180 में से हमारा 138वां स्थान है। नॉर्वे पहले नंबर पर है, वहाँ प्रेस की स्वतंत्रता जो है, आज़ादी जो है। स्वीडन दूसरे नंबर पर है और नॉर्थ कोरिया सबसे नीचे है, 180वें नंबर पर है नॉर्थ कोरिया। हम नॉर्थ कोरिया से थोड़े बेहतर ही हैं, थोड़े से ही बेहतर हैं, ज़्यादा नहीं। पाकिस्तान से हम एक पॉइंट ऊपर हैं सिर्फ, ज़्यादा नहीं। हालांकि पाकिस्तान का जो मीडिया है पिछले कुछ सालों में हमने देखा है किस तरह से वो वाइब्रेंट हुआ है, ज़िंदा हुआ है, ज़्यादा आज़ादी कई दफ़े वहाँ पर होती है। और म्यांमार से एक स्थान नीचे हैं हम, और चीन की जो जगह है वो एक सौ छिहत्तरवां स्थान है 180 में से। श्रीलंका 131, नेपाल 106, मालदीव 120, भूटान हमसे कहीं बेहतर चौरानवे, 180 में से चौरानवे नंबर पर भूटान है, और बांग्लादेश 146वें नंबर पर है, हमसे बहुत नीचे है। रिपोर्टर्स सॉ फ्रंटियर्स, इन्होंने इंडिया टुडे को कोट किया है।
इंडिया टुडे के मुताबिक in India hate speech targeting journalist is shared and amplified on social networks. कि जो धमकी वाले मैसेज होते हैं, हेट स्पीच होती है, नफ़रत फैलाने वाले मैसेजेस होते हैं, जो जर्नलिस्ट के ख़िलाफ़ लिखे जाते हैं, उनको सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा फैलाया जाता है। जो ट्रोल्स हैं मौजूदा निज़ाम के, IT sales बने हुए हैं पार्टियों के, भारतीय जनता पार्टी का IT cell सबसे बड़ा है, और often by trolls armies in Prime Minister Narendra Modi's pay. प्रधान सेवक नरेंद्र मोदी की जो मुलाजमत करते हैं, जो उनके नौकर हैं, उनसे जो तनख्वाह पाते हैं उनकी पार्टी से, वो वाले ट्रोल ज़्यादा ये काम करते हैं कि जो जर्नलिस्ट आज़ाद आवाज़ रखते हों उनके ख़िलाफ़ नफ़रत भड़काओ। तो कुल मिलाकर आज World Press Freedom Day है। मैंने सोचा आपसे ये बात कर ली जाए कि हम कितने फ्री हुए हैं और पिछले चार साल में हमने कितनी आज़ादी अपनी खोई है। एक सूचना मैं आप सबको देना चाहता हूँ, आप ये पेजेस देखिए, इसमें दो पेज मेरे ऑथेंटिक पेज हैं, एक फेसबुक का जिस पे टिक लगा हुआ है और एक ट्विटर का, उस पर भी टिक लगा हुआ है। विनोद दुआ फेसबुक के पेज का नाम है, टिक है वो, और ट्विटर पे विनोद दुआ सेवन टिक लगा हुआ है। लेकिन बाकी इतने सारे अकाउंट्स हैं जो फेक हैं, नकली हैं, मेरे नाम से चल रहे हैं। We support Vinod Dua, I support Vinod Dua, और न जाने क्या क्या है, सारी लिस्ट आप देख सकते हैं। कृपया इनके यहाँ से जो भी मैसेजेस आए ये मेरे नहीं हैं। मैं ट्विटर पे कभी नहीं लिखता हूँ, मैं जो अपना ऑफिशियल फेसबुक अकाउंट है टिक वाला, उस पर भी कभी नहीं लिखता हूँ मैं। तो जितने भी मैसेजेस मेरे नाम से और मेरे फ़ोटो के साथ आते हैं ऐसे अकाउंट से जो फ़ैन या पैरोडी हैं या जो बिना टिक के हैं, वो मेरे नहीं हैं। ये आपको बताना ज़रूरी था, क्योंकि ऐसे ही ट्रोल्स हमला करना शुरू करते हैं, अटैक करना शुरू करते हैं, घेरना शुरू करते हैं। और मेरी एक सलाह मेरे अपने ही मीडिया वालों को भी है कि इनसे डरने की ज़रूरत नहीं है। ले देकर ट्रोल्स ही हैं ना ये, इनसे डरने की ज़रूरत नहीं है, खौफ खाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने देखा है एक दो हमारे पत्रकार खौफ खा गए हैं कि हमारी जान को ख़तरा है, हमारा पीछा किया जा रहा है। ये रोज़ होता है, ये सिर्फ ट्रोल्स हैं। अभी सरकार की तरफ से कोई औपचारिक इमरजेंसी नहीं है, ये सिर्फ आपके मालिकान हैं जो झुक गए हैं, जो दोहरे हो गए हैं। और अगर आप इंडिपेंडेंट हैं, स्वतंत्र हैं, तो डरने की ज़रूरत नहीं है। जिसमें हिम्मत होगी सामने आएगा ना वो। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे माफिया के लोग टेलीफोन पर धमकी देते हैं, तो they are using telephone as an instrument of terror. वो टेलीफोन को आतंकवाद के हथियार के रूप में इस्तेमाल करते हैं। हिम्मत है तो सामने आओ भाई, हिम्मत नहीं है। नमस्कार। आप देख रहे थे Jan Gan Man Ki Baat. हमारी आपसे एक बार फिर इल्तिजा है कि आप YouTube पर जाएं और हमारा जो YouTube channel है the wire news, उसको सब्सक्राइब करें और साथ में जो छोटी सी घंटी बनी हुई है उसको दबा दें, ताकि जब भी Jan Gan Man Ki Baat का नया एडिशन आए वो आप तक पहुंच जाए, जो हफ्ते में चार दफे आता है, मंगलवार, बुधवार, वीरवार और शुक्रवार।